भैया ये होती है marketing strategy. Mahindra XUV four double O के लॉन्च होने के बाद आज टाटा ने अपनी Nexon ev Prime और मैक्स की प्राइस रिड्यूस कर दी है, साथ ही साथ मैक्स की तो रेंज भी बढ़ा दी। अब आपको समझाते हैं कि क्या है ये पूरी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। सबसे पहले आपको बता दें कि जो Tata Nexon ev जो पुरानी वाली आती थी उसको प्राइम नाम दे दिया गया है और उसमें कुछ फीचर्स बढ़ा दिए गए थे, जिसकी कीमत चौदह लाख निन्यानवे हजार रुपए थी। उसके प्राइस को अब टाटा कम करके चौदह लाख पचास हजार के अंदर ले आया है, यानी कि अब जो उसका एक्सएम वेरिएंट था वो लगभग पचास हजार रुपए कम कर दिया गया है। और, और इसका सबसे बड़ा कारण है Mahindra XUV four double O के लॉन्च होने के बाद इस प्राइस को टाटा ने कट किया है। आपको बता दें जो Tata Nexon ev Prime जो बेस मॉडल एक्सएम आता है जो साढ़े चौदह लाख का आता है, उसमें आपको एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं, पुश बटन स्टार्ट मिलता है, digital TFT instrument cluster मिलता है, क्रूज कंट्रोल मिलता है, जेड कनेक्ट के साथ कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी मिलती है, smart watch connected car technology मिलती है, हरमन का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है और ऑटोमेटिक एसी मिलता है। यानी आपको एक बेसिक जो रिक्वायरमेंट होती है वो इस इलेक्ट्रिक एसयूवी में टाटा नेक्सॉन प्राइम में आपको मिल जाती है सिर्फ साढ़े चौदह लाख रुपए में, जिसमें आपको 30 किलोवाट की बैटरी मिलती है और 312 किलोमीटर की रेंज मिलती है सिंगल चार्ज में। इसमें तो टाटा ने अपनी प्राइस को कम किया और इसके अलावा जो Nexon ev max आती थी उसमें तो एक वेरिएंट ही ऐड कर दिया, यानी एक्सएम वेरिएंट अब उसमें भी लॉन्च कर दिया है और इसकी प्राइस जो है वो अब साढ़े सोलह लाख रखी है, यानी sixteen lakh forty nine thousand price रखी गई है। और इसमें आपको अच्छे खासे फीचर्स भी ऐड कर दिए गए हैं, जैसे आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिलता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिलता है, ईएसपी मिलता है विथ आईबी बैक टेक्नोलॉजी के साथ, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं डीआरएल के साथ, इसके अलावा एलईडी टेल लैम्प्स मिलते हैं, पुश बटन स्टार्ट मिलता है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, Z connect connected car technology मिलती है स्मार्ट वॉच के साथ, रियर व्हील में भी आपको डिस्क ब्रेक मिलता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो ईवी मैक्स में आपको चार सौ सैंतीस किलोमीटर की रेंज मिलती थी उसको बढ़ा के चार सौ तिरपन कर दिया गया है। अब ये देखने वाली बात होगी कि ये सिर्फ कागजों में किया गया है महिंद्रा XUV four double O को देखते हुए, उस कंपटीशन को देखते हुए कि ये वास्तव में जब प्रैक्टिकल इसका हम टेस्ट रन करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि इस रेंज में कुछ अंतर आया है कि नहीं। और साथ ही इसका जो प्राइसिंग है, जो इसके top variant XZ plus, XZ plus L U X जो लग्जरी वेरिएंट आता था उसकी भी प्राइसिंग अब कम कर दी गई है। जो पहले उन्नीस लाख चौंतीस हजार का आता था वो eighteen lakh forty nine thousand का हो गया, यानी लगभग पचासी हजार रुपए दाम भी कम किया गया है कंपटीशन को देखते हुए टॉप वेरिएंट्स में ईवी मैक्स। तो दोस्तों ये एक तरह से कह लें ये मार्केटिंग स्ट्रेटजी है और ख़ास बात ये है कि इसका फ़ायदा कस्टमर्स को मिलेगा, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। हालांकि दोनों इंडियन ब्रांड है, दोनों अच्छे प्रोडक्ट बना रहे हैं और अच्छे खासे डिमांड में है। और एक और अच्छी बात यह है कि जिन कस्टमर्स ने ईवी मैक्स बुक कर दिया है उनको जो अब डिलीवरी होगी वो ईवी मैक्स को नई रेंज वाली मैक्स के साथ मिलेगी। ये एक अच्छी चीज़ है और जो इसकी डिलीवरी है वो अप्रैल से शुरू कर दी जाएगी। यानी कस्टमर के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो ये कंपटीशन का फ़ायदा अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसमें आपको ईवी प्राइम में पचास हज़ार का बेनिफिट हो रहा है और वहीं ईवी मैक्स में आपको लगभग पचासी हज़ार का बेनिफिट हो रहा है और साथ ही साथ रेंज में भी आपको 25 किलोमीटर का इजाफा देखने को मिल रहा है। तो ये है दोस्तों ओवरऑल लेटेस्ट अपडेट, मुझे लगा आप तक तुरंत मैं पहुंचाऊं। और जो लोग भी इलेक्ट्रिक कार लेना चाहते हैं उनके लिए अब ये ऑप्शन अच्छा होता जा रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में इसी तरह से कंपटीशन बढ़ेगा तो ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे, ज़्यादा अच्छी रेंज मिलेगी और जो सबसे अच्छी चीज़ है कि एक अच्छी प्राइसिंग में मिलेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जो है वो इस इको फ्रेंडली विकल्प के लिए जा पाएंगे। दोस्तों आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। Please like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon and stay tuned to AutoTube India.